वेल, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने नाम तो सुना होगा कि क्रूड ऑयल में ट्रेड होता है, Gold में ट्रेड होता है, Silver में ट्रेड होता है, बट ये ट्रेड कहाँ होता है, कैसे होता है, ये सब नहीं पता। अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है कि commodity market में ट्रेड करना है, कैसे करना है ये नहीं पता, हो सकता है इंटरनेट पर कोई वीडियो देख रहे हो और आपको ये वीडियो मिल गई है, तो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप एक ऐसी वीडियो पर आ गए हो जिसमें आपको स्टेप बाय स्टेप गाइडेंस मिलने वाली है, खासकर अगर आप बिगनर है तो। आज हमारे साथ कनेक्टेड है one and only mister Amit Jain. Amit ji एक सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल है और आपको ये स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाले हैं commodity market के अंदर अपने एक्सपीरियंस से कि आप किस तरीके से ट्रेडिंग शुरू कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तब भी आप एक परफेक्ट वीडियो पर आ गए हैं। क्या मैं सही बोल रहा हूँ सर?
जी जी एकदम सही बोल रहे हैं। हम यहाँ पर हर चीज़ को डिटेल में डिस्कशन करेंगे।
जी
इनफैक्ट मार्केट कब ओपन होता है, कब क्लोज होता है, कौन कौन सी कमोडिटीज़ यहाँ पर ट्रेड होती हैं, commodity market को ट्रैक करने के एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, सारी बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप छोटे से वीडियो में और एकदम आसान भाषा में। और कोशिश करेंगे कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद ये पता रहे कि बाजार क्या होता है, कहाँ ट्रेड होता है, क्या इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
जी।
तो यहाँ ये बाजार कमोडिटीज़ जो ट्रेड होती हैं वो मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज पे ट्रेड होती हैं। एक प्लेटफॉर्म है, जैसे आप निफ्टी बैंक निफ्टी की ट्रेडिंग करते हैं एनएसई के प्लेटफॉर्म पर, वैसे ही एमसीएक्स है।
एमसीएक्स पर। तो ये एक्सचेंज हो गया,
यस, ये एक्सचेंज हो गया, जैसे बीएसई है, एनएसई है, वैसे सेम एमसीएक्स है।
राइट
सुबह नौ बजे बाजार खुलता है साल भर, लेकिन क्लोज होने की टाइमिंग अलग अलग होती है।
राइट। अच्छा
April onwards till October end ये ग्यारह बज के तीस मिनट पे बंद हो जाता है, और नवंबर से मार्च एंड तक ग्यारह पचपन तक स्टार्ट रहता है।
जी, अच्छा,
यानी खुलेगा एक ही टाइम पर, नौ बजे खुलेगा, लेकिन एक बार ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे बंद होगा एक सेशन में, यानी छः महीने, और अगले छः महीने ग्यारह पचपन तक चालू रहेगा।
मतलब सर्दियों में 25 मिनट एक्स्ट्रा मिल रहे हैं नवंबर से मार्च तक।
यस जी जी जी।
जी।
तो यहाँ पर एनर्जी सेक्टर सेक्टर की ट्रेडिंग होती है, बेस मेटल्स की ट्रेडिंग होती है।
मैं आप लोगों को ये बता दूं कि जैसे जो लोग आ, हमारा निफ्टी बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं, जिन्हें ये पता है कि भैया सवा नौ से लेकर साढ़े तीन तक बाजार ओपन है। अगर आप कमोडिटी में ट्रेड करते हैं तो साढ़े तीन बजे मार्केट बंद नहीं हुई है, वो तो अभी पिक्चर अभी बाकी है, ये अलग दुनिया है।
ये अलग दुनिया है, ये अलग दुनिया है।
तो ये ये आपकी ग्यारह पचपन तक खुली हुई है अगर आप सर्दियों में बैठे हैं, और अगर गर्मियों की बात करें तो ये आपकी साढ़े ग्यारह बजे तक रात में ओपन है,
ग्यारह पचपन, हम्म, यस यस। और यहाँ पर जो डेवलपमेंट होते हैं बाजार के, जो मोमेंटम ट्रिगर होते हैं, वो छः बजे के बाद होते हैं। तो अगर आपने एक सेशन मॉर्निंग का इक्विटी मार्केट में कर लिया, ऐसे बहुत सारे हमारे नोन लोग हैं, ऐसे बहुत सारे हैं जो साढ़े तीन बजे के बाद बोलते हैं बोर हो रहे हैं, लेकिन commodity market में, commodity market ओपन होने का वेट करते हैं यार सुबह जो अपन विटामिन वगैरह लेके गए हैं बाजार से, वो शाम के भी मिलेगा करके।
छः बजे के बाद। हम्म। हम्म। अच्छा,
तो शाम के छः बजे के बाद वो वापस बाजार में पार्टिसिपेट करते हैं।
राइट,
और एक काफ़ी हद तक काफ़ी लोग हैं, अग्रेसिवली पार्टिसिपेट करते हैं और बाजार को अच्छे से समझते भी हैं।
राइट,
आज के बाद आप लोग भी सब समझेंगे, आप लोग भी चाहेंगे कि साढ़े छः छः बजे के बाद हम भी बाजार में पार्टिसिपेट करें।
क्या बात है जी।
तो यहाँ पर क्रूड ऑयल ट्रेडिंग होता है, क्रूड ऑयल का मिनी कॉन्ट्रैक्ट भी है और क्रूड ऑयल के ऑप्शंस की भी ट्रेडिंग होती है।
हम्म अच्छा, तो एक एक सिंपल क्रूड ऑयल हो गया जो क्रूड ऑयल का फ्यूचर्स हो गया, उसका एक मिनी कॉन्ट्रैक्ट है।
जी जी, उसका मिनी कॉन्ट्रैक्ट भी है
तो इन दोनों में फर्क पहले एक बार लोगों को बताइए, अभी आपको स्क्रीन पर दिखाएंगे भी, आपको समझ आएगा।
जरूर। क्रूड ऑयल की जी, क्रूड ऑयल का एक लॉट जो मेगा लॉट है, यहाँ पर मेगा मिनी होते हैं, तो मेगा लॉट में एक रुपए की मूवमेंट पे जैसे बैंक निफ्टी में पंद्रह पॉइंट मिलते हैं, यानी सपोज आपकी सौ पॉइंट अगर बैंक निफ्टी तेज हुई है तो आपको पंद्रह सौ रुपये का नफ़ा नुकसान होता है, मंदा होना तेज होना।
अच्छा। हम्म
वैसे ही यहाँ पर दस रुपये की चाल में एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट, एक हज़ार रुपये का लॉस होता है।
हम्म
उसी का एक मिनी वर्जन निकाला हुआ है रिटेलर्स के लिए, जो छोटे निवेशक हैं, जिनके पास कम पूंजी है, जो बाजार में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं।
हम्म
एक रुपये की मूवमेंट पे यहाँ पर दस रुपये का प्रॉफिट और लॉस होता है।
अच्छा,
यस, और पिछले छः आठ महीने से और एक चीज़ हम लोगों ने ऑब्जर्व करी,
और इसमें कितने से ट्रेड कर सकते हैं मिनी में,
अगर बड़े कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेड कर रहे हैं आप तो मेगा कॉन्ट्रैक्ट में, मेगा कॉन्ट्रैक्ट में पौने तीन लाख रुपए के आसपास आज का मार्जिन है फ्यूचर्स का।
मेगा कॉन्ट्रैक्ट में फ्यूचर्स?
एक और यहाँ पर और एक छोटी चीज़ कवर कर देता हूँ ताकि आप लोगों के फ्यूचर के लिए अच्छा नॉलेज हो जाएगा।
हम्म
अगर बाजार में वोलेटाइल ज़्यादा है, जैसे चार से आठ परसेंट का वोलेटिलिटी डेवलप होने लगा है बाजार में, कोई भी एक्स वाई जेड रीज़न से, कोई भी वॉर के सिचुएशन से, या फिर कोई डेटा के मोमेंटम से, या कोई भी एक्स वाई जेड रीज़न से, अगर बाजार में चार से आठ परसेंट की वोलेटिलिटी ट्रिगर हो रही है तो बाजार के मार्जिन एक्सचेंज बढ़ा देता है ताकि आप ओवर ट्रेडिंग ना करें।
हम्म अच्छा, राइट,
यानी आप जहां पर चार लॉट ले सकते थे वहां पर सिर्फ दो ही लॉट की ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो ये वोलेटिलिटी पे मार्जिन डिपेंड करते हैं। तो उसी तरह आज का मार्जिन जो है वो टू लैख सेवेंटी थाउजेंड के आसपास मेगा का है।
Okay,
on the contrary mini की अगर बात करेंगे तो सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये के आसपास है,
मतलब कोई सत्ताईस है अट्ठाईस हज़ार से क्रूड ऑयल में ट्रेड कर सकता है।
बिल्कुल कर सकता है।
जी।
अगर उससे भी कम पूंजी है और मार्केट की वोलेटिलिटी को अगर समझ गए हैं, मान लीजिए कि आपको मालूम है कि क्रूड ऑयल सौ रुपये के आसपास यहाँ से तेज़ी दिखा सकता है और आपके पास सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये भी नहीं है, दस पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास है, तो दस प-, लेकिन ये मालूम होना चाहिए कि यहाँ से तेज़ी आने वाली है, नहीं तो दस पंद्रह हज़ार रुपये भी रिस्क में आ जाएंगे।
हम्म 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 हम्म
तो आप यहाँ पर ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं और यस, और ऑप्शंस की लिक्विडिटी ऑसम है, यानी क्रूड ऑयल के फ्यूचर से ऑप्शंस की लिक्विडिटी लिक्विडिटी ज़्यादा है।
क्रूड ऑयल के। अच्छा। हम्म
मैंने ये भी देखा है कि पूरे दिन में दस हज़ार लॉट का कामकाज होगा क्रूड ऑयल मेगा लॉट में, जो आज से चार साल पाँच साल पहले चार चार पाँच पाँच लाख लॉट का होता था, लेकिन वो सारा वॉल्यूम ऑप्शंस में शिफ्ट हो चुका है।
हम्म ओ अच्छा, लोग ऑप्शंस में आ गए हैं।
यस, अभी अभी कुछ एक महीना पहले एमसीएक्स ने ये रिकॉर्ड भी ब्रेक किया ऑप्शंस ट्रेडिंग का, जो कभी नहीं हुआ था। उससे यानी रिकॉर्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया उसने ऑप्शंस के वॉल्यूम का।
अच्छा।
तो ऑप्शंस के फ्यूचर से ज़्यादा ऑप्शन सॉरी क्रूड के फ्यूचर से ज़्यादा ऑप्शंस में ट्रेडिंग हो रही है।
क्या बात।
तो रिटेलर्स भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब मुझे पता है कि आप में से भी काफ़ी लोग ऑलरेडी इस मार्केट में होंगे, जानते होंगे, लेकिन इसके बाद थोड़ा ज़्यादा जान जाएंगे।
हम्म हम्म।
तो क्रूड ऑयल क्रूड ऑयल का मिनी होता है, क्रूड ऑयल के ऑप्शन ट्रेड होते हैं, और ये टेंटेटिव पंद्रह तारीख से अठारह तारीख के बीच में इसके वायदे कारोबार की एक्सपायरी होती है।
राइट।
हर महीना हर महीना एक्सपायर होता है।
अच्छा, एक महीने की एक्सपायरी है।
यस यस। और इसमें आप रोल ओवर तो कर ही सकते हैं। रोल ओवर की कॉस्ट भी डिपेंड करती है कि कभी प्रीमियम पर रहता है, डिमांड सप्लाई का पूरा इसमें स्टोरी होता है कि अगर ज़्यादा डिमांड है तो बाज़ार आगे के जो रहेंगे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट वो थोड़े महंगे रहेंगे, और अगर बाज़ार में मंदी एक्सपेक्टेड है या फिर डिमांड कम होने वाली है तो कभी कभी यहाँ पर यूजुअली हम ये निफ्टी बैंक निफ्टी वगैरह में नहीं देखते हैं कि कभी आपको अगला वायदा डिस्काउंट में मिलेगा।
हम्म हम्म।
मैक्सिमम टाइम मैंने तो आज तक नहीं देखा डिस्काउंट में कभी, यहाँ पर होता है।
अच्छा।
यानी क्रूड ऑयल कभी कभी कुछ कुछ डिस्काउंट में भी ट्रेड कराते हैं। जैसे आपने कोरोना टाइम पर देखा था, कोरोना टाइम पर करंट कॉन्ट्रैक्ट से अगला कॉन्ट्रैक्ट नीचे चलता था, क्योंकि उस समय तो माइनस फोर्टी डॉलर तक भी चला गया था क्रूड ऑयल, क्योंकि डिमांड ही नहीं थी, उनके प्रोडक्शन इतने हो रहे थे कि वहाँ पर इन्वेंट्री रखने के लिए जगह नहीं थी।
हम्म
क्रूड ऑयल को वाकई में फेंक रहे थे वो लोग कि किधर तो भी इसको डिस्पोज कर दें, वो इन्वेंट्री रखने गोडाउन कितने होंगे, लिमिटेड जगह होती है ना, लेकिन प्रोडक्शन तो कंटिन्यू होता रहता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो यहाँ पर आपके डिस्काउंट भी होते हैं और प्रीमियम पे भी चलते रहते हैं।
जी।
इसी तरह से नेचुरल गैस भी चलती है।
हम्म।
ये नेचुरल गैस थोड़ी सी मिर्गी की बीमारी पड़ती रहती है इसको, यह थोड़ी वोलेटाइल ज़्यादा है, थोड़ी चंचल प्रवृत्ति की है, और इसके डेटा भी आते हैं।
अच्छा। हम्म।
डेटा की बात हम आगे करेंगे। ये एक रुपये में बारह सौ पचास रुपये का प्रॉफिट लॉस देती है।
अच्छा।
यानी अगर अभी आप भाव देख रहे हैं दो दो सौ बत्तीस रुपये साठ पैसे चल रहा है, अगर ये दो सौ चौंतीस रुपये से दो सौ पैंतीस रुपये हो जाती है तो बारह सौ रुपये बारह सौ पचास रुपये प्लस होते हैं।
हम्म। अभी तो बत्तीस पे है, बत्तीस से अगर ये तैंतीस पॉइंट साठ हो गई, एक रुपये बढ़ गया,
तैंतीस पॉइंट साठ होगी तो बारह सौ पचास रुपये मुनाफा हो जाएगा।
मुनाफा हो जाएगा,
और इसी तरह से अगर एक रुपये नीचे गई तो उतना लॉस भी होगा।
लॉस हो जाएगा। ठीक।
इसका भी मिनी है जी,
अच्छा, इसमें कितने से ट्रेड होता है?
इसमें करीब करीब डेढ़ लाख रुपए के आसपास का मार्जिन है, लेकिन अभी थोड़ा कम हो गया है। अभी कुछ एक लाख रुपए के आसपास टेंटेटिव मेगा लॉट का मार्जिन है, तो दस बारह हज़ार रुपये का मिनी का मार्जिन है जी।
राइट। अच्छा, सीधा टेंथ, वन टेंथ।
इसको आप लोग रेगुलर बेस पे वीक वीक वी यानी जब भी आप स्टार्ट कर रहे हो वीक का डे मंडे जब स्टार्ट कर रहे हो तो एक बार आप लोग मार्जिन इसके देख सकते हैं, क्योंकि इसके मार्जिन वोलेटाइल होते हैं, यानी depending upon the volatility market margin जो रहते हैं इसके चेंज होते रहते हैं।
अच्छा। राइट।
और इसके ऑप्शंस भी ट्रेड होते हैं।
अच्छा।
यस, और ऑप्शंस की भी वोलेटिलिटी बहुत ज़बरदस्त है। वोलेटिलिटी तो है ही है, साथ में लिक्विडिटी भी बहुत अच्छी है।
अच्छा।
यानी कि आप जब बाय और सेल करने जाएंगे कोई चीज़ को तो आपको अननेसेसरी कोई जो बायर और सेलर का डिफरेंस होता है वो कॉस्ट नहीं देनी पड़ेगी।
हम्म।
यानी लिक्विडिटी ऑसम है तो आपके ट्रेडिंग बढ़िया होगी, यानी कहीं कोई फालतू के नुकसान नहीं होंगे।
राइट।
जैसे आप कई चीज़ों में देखेंगे ना, बिड आस्क में डिफरेंट लिक्विडिटी नहीं होती, तो आपको बाय करना है तो जो रेट का सेलर खड़ा रहेगा उसी रेट पे बाय कर सकते हैं, या फिर बिड लगा के बैठे रहो, एग्जीक्यूट हुआ हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ।
बिड आस्क में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। राइट।
यहाँ पर लिक्विडिटी मस्त है।
हम्म। हम्म।
तो crude oil, crude oil mini, crude oil का option, natural gas, natural gas mini और नेचुरल गैस का ऑप्शन, ये सारे एनर्जी में आते हैं।
हम्म।
लेकिन यहाँ पर और एक चीज़ अपने दर्शकों को कहना चाहूँगा कि कभी भी क्रूड ऑयल का अगर ट्रेंड अप है, यूजुअली क्रूड ऑयल का अगर ट्रेंड अप है, दोनों है तो अब एनर्जी सेक्टर में आ गए तो हम क्या प्रिज्यूम कर लेते हैं कि ये दोनों एनर्जी है, क्रूड भाग रहा है तो एनजी भी भागेगी, ऐसा नहीं होता।
हम्म। हम्म।
दोनों की फितरत अलग अलग है, है एनर्जी सेक्टर के, लेकिन अगर क्रूड भाग रहा है तो जरूरी नहीं कि एनजी भाग जाए।
अच्छा। हम्म।
मैंने ऐसे बहुत से लोगों के फीडबैक आते हुए देखे हैं, इंक्वायरी आते हुए देखी है, सर एक क्रूड भाग गया लेकिन मैंने एनजी ली हुई थी, क्रूड को देख के एनजी भागी नहीं।
हम्म।
तो एक गलत तरीका है मार्केट को एनालाइज करने का या फिर ये एक्सपेक्ट करने का कि क्रूड भाग रहा है तो मैं एनजी ले लूँ, ऐसे नहीं होता है।
हम्म।
कभी कभी ऐसे भी होता है कि क्रूड ऑयल नीचे चला गया और एनजी भाग गई, यानी उल्टे पुल्टे होते रहते हैं।
हम्म।
और ये एनजी थोड़ी सी न्यूज़ बेस ज़्यादा चलती है क्योंकि ये रशिया में उस यूरोपियन कंट्री में ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर कभी कभी थोड़े से मिसअंडरस्टैंडिंग या फिर वहाँ पे कोई भी पाइपलाइन डैमेज हो जाना या फिर वहाँ पे कोई कॉन्ट्ररी स्टेटमेंट आ जाना, इन्वेंट्री कम हो जाना, इसके बेस पर ये थोड़ी चंचल स्वभाव की है।
हम्म।
दस बारह रुपये का मूवमेंट आराम से देती है।
अच्छा।
तो इसके ऑप्शंस भी बढ़िया चलते हैं, यानी ऑप्शंस में नो डाउट जितना फ्यूचर का मूवमेंट रहेगा उतने ऑप्शंस के नहीं रहेंगे, लेकिन फिर भी छोटी पूंजी वाले ने अगर पंद्रह बीस हज़ार रुपये से आया हुआ बाजार में, उसको चार पाँच हज़ार रुपये भी मिल रहा है, फ्यूचर नो डाउट बारह पंद्रह हज़ार रुपये की वॉलेटिलिटी दिखा रहा है, लेकिन आपको ऑप्शन अगर दो चार हज़ार रुपये भी दे रहा है तो क्या बुरा है।
हम्म। ठीक बात।
तो मुझे अच्छा लगता है ये। तो वॉलेटिलिटी होने की वजह से आपको प्रॉफिट अच्छे मिल जाते हैं और उसी तरह से लॉस भी ज़्यादा नहीं होते हैं क्योंकि वॉलेटिलिटी जितनी ऑप्शन में रहेगी प्लस माइनस दोनों उसी बराबर होगा।
राइट। हम्म। राइट।
उसी तरह से Gold, Gold मिनी, Gold का भी मिनी कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड होता है, Gold का गुनिया भी ट्रेड होता है और Gold पेटल भी ट्रेड होता है और इसके भी ऑप्शंस होते हैं।
राइट। तो Gold के मार्जिन से शुरू करते हैं।
यस, Gold का मार्जिन आज, आज के, आज का पौने छः लाख रुपए के आसपास है, पाँच लाख पचास लाख रुपए के, पाँच लाख पचास हज़ार रुपए के आसपास है मेगा लॉट का।
पौने राइट।
मिनी का वन टेंथ कर लीजिए, यानी अगर Gold मेगा एक रुपए की मूवमेंट देता है तो Gold जो मिनी है वो दस रुपए का प्रॉफिट लॉस देगा,
हम्म। नहीं नहीं, एक रुपए की मूवमेंट पे Gold कितने का देगा?
सौ रुपये, सौ रुपये, सौ रुपये, सौ रुपये, एक रुपये पे।
सौ रुपये देगा प्रॉफिट एक रुपए पे।
और उसी तरह से मिनी जो है वो दस रुपये देगा,
और तो ये इसमें तकरीबन आप कह रहे हो अगर उसमें पौने छः लाख रुपए लगेंगे तो इसमें वही मतलब पाँच साठ सत्तर हज़ार।
साठ सत्तर हज़ार रुपये, साठ सत्तर हज़ार रुपये, कभी साठ हज़ार हो जाएगा, कभी बासठ हज़ार रुपये हो जाएगा, डिपेंड करता है।
अच्छा। ठीक है।
यानी वॉलेटिलिटी सब पूरा पूरा commodity market, पूरे commodity market के जो मार्जिन है वो वॉलेटिलिटी के बेस पे चेंज होते रहते हैं।
राइट।
तो Gold मेगा आपके एक रुपये में सौ रुपये प्लस माइनस देता है, Gold मिनी दस, दस रुपये प्लस माइनस देता है, Gold गुनिया आठ रुपये प्लस माइनस देता है, यानी आठ ही ग्राम का उसका कॉन्ट्रैक्ट है।
हम्म। अच्छा।
और Gold पेटल जो है, ये जो Gold पेटल आप लोगों को दिख रहा है यहाँ पर, ये Gold पेटल ये एक ग्राम का है।
हम्म हम्म। अच्छा, ये एक ग्राम का है।
यानी आप छः सौ रुपये आ लेके आते हैं बाजार में तो भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं Gold में घर बैठे।
बहुत बढ़िया। हम्म
नो डाउट अगर Gold बड़ा वाला जो मेगा लॉट है, जो ट्वेंटी फोर कैरेट का जो रेट है, ये अगर हज़ार रुपये भागता है तो एक लाख रुपये प्लस होता है, लेकिन Gold पेटल उसी तरह से एक सौ बीस रुपये के आसपास का प्लस देगा,
हम्म। बट वो आए भी, उसका मार्जिन भी तो कम है ना।
मार्जिन भी कम है उसका,
हाँ राइट, तो उसमें लगे भी तो छः सौ रुपये हैं।
लगे भी छः सौ रुपये हैं।
राइट।
तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप Gold इलेक्ट्रॉनिक वे में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
हम्म
एक मैंने आपकी एक दो वीडियो भी देखी जिसमें आप लोगों को इनकरेज करते हैं Gold बीज और Silver बीज ईटीएफ फंड में, वो भी एक अच्छा माध्यम, वो भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म है।
हम्म। राइट। हम्म।
Gold बीज भी एमसीएक्स में ले सकते हैं आप।
अच्छा।
यस, एनएससी में तो चलता ही है, आप एनएससी का ही बताते हैं ना, एनएस ईटीएफ बताते हैं।
हम्म एनएससी मैं तो ईटीएफ बताता हूँ।
तो Gold भी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिकली अगर आप लोगों को इन्वेस्ट करना है तो वो भी एक अच्छे ऑप्शन है Gold.
हमने तो बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी दी हुई ना लोगों को।
ओ वाओ,
एक्चुअली Gold का अगर आप हिस्टोरिकली देखेंगे तो नौ दस परसेंट आसपास ईयरली बढ़ता है है ना।
यस, ग्यारह ग्यारह बारह परसेंट का आर ओ है पिछले पाँच छः सालों का average.
तो अगर पाँच छः साल का, बट मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँ तो लॉन्ग टर्म में नौ दस परसेंट आपको आराम से मिलेगा Gold में।
Yes yes
तो अगर दस परसेंट Gold दे रहा है और Gold को आप डिप्स पे और बाय करते रहोगे तो वो अच्छा ही है आपके लिए, है ना।
yes, करेक्ट
तो एज एन इन्वेस्टमेंट आपका बढ़िया चलता है, मेरा तो बढ़िया चल रहा था, मैं लोगों को भी बताता हूँ बढ़िया है भाई।
जी,
तो उससे होता क्या है कि अगर आप Gold का ईटीएफ भी खरीद के रखते हो तो अगर आपने स्टॉक्स खरीदे हुए हैं, इक्विटी में इन्वेस्ट किया हुआ है, तो आपका हेजिंग भी हो रहा है।
यस।
अगर मार्केट करेक्ट होगी तो Gold बढ़ेगा।
इस टॉपिक पे भी हम बात करने वाले हैं आगे, एडवांटेजेस जो हैं हमारे कमोडिटीज बाजार को ट्रैक करने के, तो ये पॉइंट कवर होगा डिटेल में।
अच्छा जी, एब्सोल्युटली। तो मेरा ये मानना है कि मतलब अगर आपका पोर्टफोलियो है तो पोर्टफोलियो में आपके पास प्रीशियस मेटल्स होने चाहिए। तो मैं Gold और Silver दोनों के ईटीएफ्स में बाइंग ऑन डिप करता रहता हूँ और इक्विटी में भी बाइंग ऑन डिप चलता रहता है।
यस, वाओ,
तो उससे क्या होता है कि दोनों को गिरा हुआ भाव पे खरीदा, बट अगर कभी मार्केट में मेजर करेक्शन आई तो मेटल्स आपको प्रोटेक्ट रखेंगे, तो पोर्टफोलियो कभी कोई मेजर करेक्ट होगा ही नहीं।
सुपर, जी जी, एग्जैक्टली। कोई निगेटिव सेंटिमेंट्स डेवलप हुए बाजार में तो कम से कम ये ऊपर खड़े हुए रहेंगे।
हम हेज है, हम दोनों साइड है ना।
हम है जाए, हम दोनों साइड है, बराबर है।
हाँ, तो लोग कभी कभी कहते हैं जी पाँच परसेंट दस परसेंट Gold में होना चाहिए, मेरे हिसाब से तो बहुत ही कम है वो, मतलब Gold.
हम्म, बराबर है। इनफैक्ट मुझे ऐसा लगता है कि चलो फिजिकल में तो होना ही चाहिए, अपने इंडियन की माइंड, इंडियन लोगों का माइंडसेट है कि भैया सोना है तो मैं हैप्पी हैप्पी फील करता हूँ, वो तो होना ही चाहिए, लेकिन इलेक्ट्रॉनिकली भी होना चाहिए, क्योंकि आप फिजिकल लेते हैं तो ऑलमोस्ट मेरे अनुमान से बारह से बीस परसेंट के आसपास मेकिंग जीएसटी, यस यस,
हम्म जी अच्छा। हम्म। वो आप मेकिंग चार्जेस और जीएसटी का आप बोल रहे हो, वो ठीक बोल रहे हो, हाँ, बट आप बीवी की खुशी से कंपेयर नहीं कर सकते ना उसे।
उसकी खुशी, उसकी खुशी के बिना तो कुछ भी नहीं है।
<laughs> हाँ तो नहीं, बट वो बड़ा सही है।
हम सही बात है, हम जी हाँ
बीवी को लग रहा है आपने नेकलेस दिया और आपने अपना पैसा भी जोड़ लिया।
<laughs> सही बात है।
नहीं मतलब मेरे
मैं भी मैं भी यही करता हूँ कि जब कोई स्पेशल ओकेजन आते हैं तो उसको Gold का बिस्किट तो मालूम है कि भैया एसेट भी बन रही है और उस वो भी खुश है, वो भी खुश है।
हम्म हम्म हाँ, बिस्किट आपका बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, तो क्योंकि आप उसमें मेकिंग चार्ज ना के बराबर दे रहे हो।
हाँ, मैं एक्चुअली नुकसान नहीं करना चाहता ना, बाकी उसको जो उसके जो शौक है वो तो कोई मना है ही नहीं।
अच्छा, आप एक काम करना आप सर, आपके पास अगर Gold के बहुत सारे कॉइन्स कलेक्ट हो गए ना, तो आजकल मैंने देखा है, मतलब मैं देखता रहता हूँ ज्वेलरी में, तो लोगों ने वो गिन्नी की अंगूठी बनवा रखी है।
जी जी।
ज़्यादा गिन्नी हो जाती है, गिन्नियों का सेट बनवा देते हैं।
अच्छा।
<laughs> तो वो कहते हैं जी गिन्नियाँ इतनी सारी हो गई, अब सेट के क्या पैसे थे, तो गिन्नियाँ ही पहन लेते हैं लोग, बहुत अच्छे डिजाइनिंग वे में।
<laughs> अच्छा।
तो आप गूगल करिए, तो मतलब मैं तो बड़ा इंटरेस्टेड रहता ही हूँ इन चीज़ों के अंदर, तो इसमें कोई बुराई नहीं है।
वाह। हाँ हाँ हाँ, सही सही है, सही बात है।
मतलब अगर हम, मतलब आपकी वाइफ तो काफ़ी यंग होंगी, बट जो मिडिल एज वुमेन है उन पे काफ़ी सूट करता है वो।
अच्छा, तो अभी से गिन्नियाँ इकट्ठी करना चालू करते हैं दस बीस साल बाद।
हाँ आपकी तो हो गई होंगी यार।
नहीं नहीं, <laughs> वाइफ वाइफ की वाइफ।
<laughs> नहीं, मैं वाइफ के लिए बोल रहा हूँ, मतलब ठीक है, मतलब
आ, आपने कहा ना आंटी आंटियां बन जाती है उनके बाद बहुत अच्छी लगती है, तो आंटी बनने का वेट कर रहे तब तक।
तो मैंने देखी तो मुझे बड़ी अच्छी लगी।
<laughs> अच्छा।
I have seen the concept, तो मैंने कहा आंटी यार इतनी सारी गिन्नियाँ लेके क्यों शो ऑफ कर रही है? तो मैंने कहा अच्छा ये तो नेकलेस का डिजाइन है उनका।
अच्छा, सुपर।
और ठीक है, मतलब that's a different story, but gold के अंदर investment is always a good investment, मैं तो यही मानता हूँ।
ji. यस यस, सही बात है। पाँच से दस परसेंट तो मिनिमम होना चाहिए उस सेक्टर में।
नहीं ये तो लोगों को लगता है, मुझे तो कम लगता है पाँच दस परसेंट।
कितना लगता है आपको?
सी व्हेन जब आप इलेक्ट्रॉनिकली कर रहे हो, आपका पर्पस क्या है?
हम्म।
आप आप पाँच दस परसेंट कर रहे हो क्योंकि आपको लग रहा है उसकी रिटर्न्स कम है, वो आप एस I P वे में कर रहे हो तो एक अलग बात हो गई, बट अगर आप हेजिंग के लिए कर रहे हो तो आप देखो कि आप क्या रिस्क लेकर चल रहे हो।
हम्म। जी। किस एसेट क्लास को आप हेज करना चाहते हो?
हाँ, तो उसमें आपको देखना पड़ेगा कि मेरे पास यार शेयर्स कितने के हैं, तो उसके हिसाब से वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करेगा, बट पाँच दस परसेंट कम है, कम है मेरे हिसाब से तो कम है।
हम्म। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, पाँच दस परसेंट कम है। हम्म।
Gold ज़्यादा होना चाहिए आपके पास।
हम्म। चलिए, सबके अपने अपने व्यूज़ होते हैं।
हम्म
तो यहाँ पर Gold Gold के साथ साथ Silver भी ट्रेड होती है।
हम्म
Silver के एक Silver का भी दो कॉन्ट्रैक्ट होता है। अच्छा, Gold के ऑप्शंस भी होते हैं, लेकिन Gold के ऑप्शंस में एक थोड़ा सा प्रॉब्लम है।
जी। हम्म यहाँ पे दिख रहा है मुझे बाय और सेल प्राइस में डिफरेंस है।
हाँ, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम तो ये नहीं है, चलिए ये भी एक प्रॉब्लम है कि बायर और सेलर में डिफरेंस है, लेकिन आप ये देखिए कि महंगा कितना है ये।
हाँ। हम्म
Gold अभी चल रहा है आपका, ये देखिए इसके ऊपर वाला sixty two thousand six thirty three, ये देखिए ये जो Gold चल रहा है इसका सिक्सटी थ्री थाउजेंड का कॉल ऑप्शन यानी सीई चल रहा है एट सेवेंटी थ्री रुपीज़।
हम्म
यानी कि अगर Gold फ्यूचर sixty three thousand eight thirty के ऊपर जाता है तो ये फायदा देगा एक्सपायरी तक।
तभी फायदा होगा एक्सपायरी तक, वो भी चौबीस जनवरी।
एक तो आपने कहा जैसा लिक्विडिटी कम है, एक वो प्रॉब्लम, और दूसरा ये ऑप्शंस में महंगा बहुत है कि भाई एक लाख रुपए प्रीमियम देके आप माल ले रहे हो।
बहुत महंगा है। बट इसका जो थीटा है वो कितना फास्ट डिके होता है और कब डिके होता है? ये लास्ट वीक में ज़्यादा होता है।
ये देखिए इसमें वोलेटिलिटी बहुत है। नहीं, हाँ, लास्ट वीक में मेजरली तो लास्ट वीक में ही एक्शन होता है सारा, जो आखिरी के दस दिन होते हैं।
हम्म
लेकिन ये जैसे जैसे वोलेटाइल मार्केट इतना वोलेटाइल रहता है कि आपको समझ में नहीं आता थीटा कब डिके हो गया।
अच्छा,
अभी जब छः बजे बाजार खुलते हैं यूएस मार्केट, उसके बाद ये बाजार में मोमेंटम बहुत ट्रिगर हो जाता है।
छः बज गए एग्जैक्ट,
छः बज गए, अभी वोलेटिलिटी भी डेवलप हो जाएगी।
राइट।
तो Gold, Gold के भी ऑप्शंस ट्रेड होते हैं।
हम्म।
अगर किसी ये ट्रेड कब करना चाहिए Gold के ऑप्शंस वगैरह में, जब एकदम कन्विक्शन स्ट्रांग है कि बॉस यहाँ से तो फटने वाला है Gold, तब, तब आप ऑप्शन में काम कर सकते हो, क्योंकि अस्सी हज़ार रुपये में आपको एक किलो Gold मिल जाएगा।
हम्म। राइट। दो ढाई हज़ार का मूव है। हम्म।
मात्र नब्बे हज़ार रुपये में, मोटा माटी आप मान लीजिए नब्बे हज़ार रुपये में एक किलो Gold मिल रहा है, तो उससे बेटर क्या है।
ओके। हम्म।
लेकिन वो कन्विक्शन हो तो अभी करें।
राइट।
उसी तरह से Silver भी ट्रेड होती है। Silver मिनी, Silver का मेगा हो गया, जिसमें एक रुपये में तीस रुपये प्लस माइनस होते हैं,
हम्म। और उसका मार्जिन?
उसका मार्जिन करीब साढ़े तीन लाख रुपए के आसपास है।
अच्छा।
तो अगर एक, एक, एक हज़ार रुपये बढ़ती है तो आपको तीस हज़ार रुपये का नफ़ा, एक हज़ार टूटती है तो तीस हज़ार का नुकसान।
जी।
उसी तरह से मिनी है, ये पाँच किलो का कॉन्ट्रैक्ट होता है, यानी अगर आपके एक हज़ार रुपये बढ़ गए तो पाँच हज़ार रुपये प्लस होंगे, एक हज़ार रुपये टूट गए इनके Silver तो पाँच हज़ार रुपये का नुकसान होगा।
हम्म हम्म। हम्म।
उसी तरह से छोटे इन्वेस्टर्स के लिए या फिर बिगिनर्स के लिए माइक्रा लॉन्च किया हुआ है, जहां पर एक किलो का कॉन्ट्रैक्ट होता है, यानी एक हज़ार रुपये बढ़ गई तो एक हज़ार रुपये का मुनाफा, एक हज़ार रुपये टूट गई तो एक हज़ार रुपये का नुकसान।
अच्छा। अच्छा, एक किलो Silver ओनली।
इसका भी ऑप्शन ट्रेड होता है, लेकिन इसमें भी वही इशू है जैसा अपन ने Gold में देखा। अब इसका भी एग्जांपल आपको सामने सामने दिखाई देता हूँ।
हम्म।
पहले तो आप ये देख लीजिए, Gold का, Silver का भाव चल रहा है सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये, सेवेंटी सेवन फाइव हंड्रेड, और इसका ऑप्शन देखिए आप, सेवेंटी एट थाउजेंड का सी पच्चीस सौ रुपये चल रहा है, यानी अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये जब तक क्रॉस नहीं करेगा तब तक आप मुनाफे में आ ही नहीं सकते।
पाँच सौ रुपये ठीक है। हम्म। हो तेरी। हम्म।
तो इस वजह से हम लोग कहते हैं कि इसमें थोड़ा सा अवॉइड करो अननेसेसरी।
अवॉइड करो आप,
अगर दो एक डेढ़ महीने में तीन हज़ार रुपये ऊपर तीन हज़ार रुपये नीचे नहीं गई,
बट बाइंग अवॉइड करो ना।
सेलिंग कर सकते हैं, सेलिंग सेलिंग बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि आपको इतना प्रीमियम मिल रहा है।
<laughs> बाइंग मैं मैं वही तो बताना चाह रहा हूँ लोगों को, मतलब लोग जो यहाँ पे अवॉइड कर रहे हैं, अगर आपका इनफैक्ट डायरेक्शन सही है तो सही डायरेक्शन में सेलिंग करो, प्रीमियम का प्रीमियम मिलेगा तो तो फायदा डेफिनेटली है।
यस, सही डायरेक्शन में सेलिंग। एक और अच्छी चीज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपने यहाँ पर इसका कॉल ऑप्शन बेचा अठहत्तर हज़ार रुपये का, आपका विजन क्लियर है कि भैया इक्यासी हज़ार रुपये के ऊपर नहीं जाती दिख रही है, आप पच्चीस सौ रुपये का कॉल ऑप्शन भेज दीजिए।
हाँ जी। हम्म।
अगर इनके से इक्यासी हज़ार के ऊपर निकल गई, आप आप एक इसका बड़ा कॉन्ट्रैक्ट ले लीजिए, फ्यूचर्स ले लो, हेज हो गई आपकी पोजीशन,
फ्यूचर्स ले लो। हम्म। बिल्कुल ठीक है,
बिल्कुल ठीक है। तो अगर ये मान लो इक्यासी हज़ार रुपये नहीं गया तो ये प्रीमियम तो पूरा घर पे आएगा ना, लेकिन पैसा मोटा चाहिए, है ना, आपको पाँच छः लाख रुपए कम से कम छः सात लाख रुपए तो रखने पड़ेंगे, क्योंकि आपको अगर इनकेस का उल्टा पोजीशन, हाँ ये वाली स्ट्रेटेजी करनी है तो थोड़ा मोटा पैसा लगेगा।
बिल्कुल आएगा। हम्म। ये वाली स्ट्रैटेजी करनी है तो
Silver के बाद होता है कॉपर, जो बेस मेटल्स में आता है, और इसी की तरह जिंक भी बेस मेटल्स में कंसिडर होता है।
राइट, ठीक है।
यहाँ पर भी सबकी स्टोरीज अलग अलग होती हैं, ऐसा नहीं कि कॉपर भाग रहा है तो जिंक भी भागेगा। नो डाउट अगर कॉपर के सेंटिमेंट्स प्लस के चल रहे हैं तो ये भी थोड़ा सा उसको सपोर्ट करेगा, लेकिन सिर्फ डायरेक्शनल एक ही होगा ये जरूरी नहीं है।
हम्म। ओके।
कॉपर के एक रुपए के मूवमेंट में पच्चीस सौ रुपये प्लस माइनस होते हैं, यानी अगर आपने मान लेते हैं अभी का भाव कितना चल रहा है सात सौ तेईस रुपये सत्तर पैसे, चौबीस रुपये पकड़ लो, ये पच्चीस रुपये हो जाएगा तो पच्चीस सौ रुपये प्लस हो जाएंगे, और अगर उसी तरह एक रुपये नीचे चला जाएगा तो पच्चीस रुपये माइनस हो जाएंगे।
राइट।
इसके भी ऑप्शन ट्रेड होते हैं।
और इसका मार्जिन कितना है कॉपर का?
इसका मार्जिन ढाई लाख रुपए के आसपास है, लेकिन इसके ऑप्शंस में काम नहीं करना, लिक्विडिटी नहीं है।
अच्छा। हम्म।
कभी कभी ऐसा भी होगा कि आपने अगर बाय कर लिया तो सैलरी ना मिले तो परेशानी में पड़ जाओगे।
हम्म हम्म ओके।
ऑप्शंस में काम नहीं करना है कॉपर और जिंक दोनों में। जिंक का तो खैर ऑप्शन है ही नहीं।
हम्म।
जिंक जो कॉन्ट्रैक्ट है ये भी इस अच्छे इसके मंथली कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, यानी अभी दिसंबर चल रहा है, अगर ये दिसंबर उनतीस, ये सात दिन पहले यानी पच्चीस और चौबीस तारीख के आसपास ये कॉन्ट्रैक्ट में काम करना बंद हो जाता है और जनवरी कॉन्ट्रैक्ट खुल जाते हैं।
हम्म।
खुले तो अभी भी होते हैं लेकिन उसमें लिक्विडिटी अभी थोड़ी कम रहती है क्योंकि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है। करंट मार्क करंट कॉन्ट्रैक्ट में लिक्विडिटी अच्छी होती है। तो इसमें हर महीना हर महीना आपके कॉन्ट्रैक्ट चलते रहते हैं। अभी दिसंबर चल रहा है, फिर जनवरी चलेगा, जनवरी अभी भी चल रहा है, लिक्विडिटी का इशू रहेगा। पच्चीस सौ रुपये प्लस माइनस होते हैं। जिंक में पाँच हज़ार रुपये होते हैं, यानी अगर एक रुपये चल गया, वैसे जिंक की जो चाल होती है दिन की दो या तीन रुपये की होती है। कोई बहुत डेटा आई मीन कोई डेटा निगेटिव आ गया, पॉजिटिव आ गया तो एक अलग बात है, लेकिन एक रुपये में पाँच हज़ार रुपये की मूवमेंट होती है। और पिछले दो तीन महीनों की अभी अगर हम बात करें तो टू थर्टी फाइव और टू टेन के बीच में ही चल रहा है ये।
हम्म। अच्छा,
जी, तो ये सारी कमोडिटीज़, इसका मार्जिन ढाई लाख रुपए के आसपास है।
तो इसका मार्जिन जिंक का?
और ये भी जैसा मैंने पहले बताया कि मार्केट की वोलेटिलिटी पर डिपेंड करता है।
अच्छा, इसका मिनी नहीं है।
इसका इसका भी मिनी है, कॉपर कॉपर का मिनी नहीं है, कॉपर का कुछ भी नहीं है, सिर्फ जिंक का मिनी है।
अच्छा, कॉपर का भी मिनी है। अच्छा, ओके,
यानी आपको क्रूड ऑयल का मिलेगा, नेचुरल गैस का मिलेगा, Gold का मिलेगा, Silver का मिलेगा, कॉपर का नहीं है।
सिर्फ कॉपर का नहीं है।
सिर्फ कॉपर का नहीं है, जिंक का भी है।
अच्छा, जिंक का कितने का पड़ता है मिनी?
एक हज़ार रुपये ऊपर नीचे, एक हज़ार रुपये प्लस माइनस, कुछ पच्चीस एक हज़ार रुपये हो।
और फिर उसका मार्जिन पच्चीस एक हज़ार रुपये। एक बार हम चार्ट्स पर दिखाएं सर, ये क्या टर्मिनल पर लोगों को नहीं समझ आता, लोग अपने अकाउंट में देखते हैं तो उन्हें बेसिकली इस तरीके का चार्ट देखने में ज़्यादा मज़ा आता है।
जी जी, और आप लोग, आप सभी ने मिलके अपने दर्शकों को, इंडिया की जनता को इतना एजुकेट कर दिया है कि अब सब चार्ट देखना चाहते हैं।
जी अच्छा,
बेस्ट पार्ट है ये, क्योंकि जितना मैच्योरिटी लेवल बढ़ेगा उतना मैच्योर्ड वे में पार्टिसिपेट होगा बाजार, पार्टिसिपेशन होगा बाजार में। और उसके लिए तो हम सब थैंक यू कहना ही चाहते हैं।
नहीं नहीं, हम सबका कंट्रीब्यूशन है सर।
यस, हम सबका ही कॉन्ट्रीब्यूशन है।
जी।
अच्छी बात है, लोग चार्ट देख रहे हैं, लोग चार्ट को एनालाइज करना चाहते हैं। पहले तो ये चार्ट्स भी अवेलेबल नहीं होते थे, और अवेलेबल होते तो सिखाने वाला कोई नहीं था।
हम्म।
आपने तो मैं आपने एक कैंडल स्टिक्स का पूरा कोर्स भी बनाया हुआ है, उसको आई बटन में डलवा दीजिएगा, जो नए लोग देखेंगे वो सीख जाएंगे।
हम्म हम्म। बिल्कुल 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 देख सकते हैं, हंड्रेड परसेंट सर।
तो चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पर दो सारी स्क्रिप्ट लगा के दिखाऊं या फिर एक दो लगा के दिखा दूं?
एक बार एक बार लोगों को बिल्कुल कमोडिटी में सर्च कैसे करते हैं, कहाँ से क्या देखते हैं?
देखिए ऊपर ऊपर यहाँ पर एक सर्च का ऑप्शन रहता है, सारे ब्रोकिंग फर्म में एक ही रहता है।
हम्म हम्म हम्म।
यहाँ पर आप ऊपर डालेंगे Gold, तो यहाँ यहाँ पर एक Gold के ऑप्शंस आ जाएंगे।
जी। हम्म हम्म।
अभी Gold का ये तो सीवरेज बॉन्ड है, अब यहाँ पर हम
सॉवरेन Gold बॉन्ड हो गया था सीधा।
हाँ फ्यूचर डाल देते हैं इसके आगे।
आप कमोडिटी पर क्लिक कर देते तो काम हो जाए।
नहीं नहीं आ गया ना, ये देखिए, ये यहाँ से प्लस का साइन प्रेस करूँगा मैं तो ये ऑलरेडी स्क्रीन पे लग जाएगा।
हाँ। हम्म। जी।
ये Gold का चार्ट भी खुल गया राइट में, और एक Gold भी नहीं ऊपर, ये Gold, ये Gold, ये नहीं नहीं ऊपर लगा हुआ ना Gold, ये ये Gold भी लग गया।
हम्म। पेटल है ये। हम्म।
तो अभी देखिए sixty two thousand six sixty six का भाव चल रहा है ये।
हम्म।
और अगर आप इसका यहाँ से बाय करना चाहते हैं तो ये बाय बटन है, एफ वन फॉर बाय और F one F two for sell है।
हम्म हम्म राइट।
यहाँ से आप इसकी डेप्थ भी देख सकते हैं।
हम्म
इस पर क्लिक करेंगे तो आपको बेस्ट फाइव बायर और बेस्ट फाइव सेलर दिख जाएंगे।
राइट। हम्म
एक चीज़ और मैं यहाँ रखना चाहूँगा, मैंने कभी किसी वीडियो में किसी को बोला नहीं, लेकिन यूजुअली लोग देखते हैं, स्पेशली नए लोग, ये बेस्ट फाइव खोल लेते हैं और उसके बाद देखते हैं बायर कितने का, बायर कितने क्वांटिटी में खड़े हुए हैं, तीन थ्री फोर्टी थ्री के आसपास खड़े हुए हैं।
हम्म हम्म
ये यहाँ जो आप लोगों को थ्री फोर्टी थ्री दिख रहे हैं, और सेलर देखते हैं टू फोर्टी, तो बॉस आज तो इसमें डिमांड बहुत ज़्यादा है।
राइट, दिख रहा है। हम्म राइट।
गलत परसेप्शन है ये। देखिए इसका सर्किट होता है चार परसेंट नीचे, यानी मो, मोटा माटी दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये नीचे यहाँ से सर्किट होगा।
हम्म
अब किसी ने सर्किट के भाव पे बीस लॉट Gold पचास लॉट Gold लगा दिया है तो ये तो बायर ज़्यादा दिखने लग जाएगा ना, फेक ऑर्डर्स भी हो सकते हैं।
हम्म हम्म
तो इसको देखकर कभी भी ट्रेड मत लीजिएगा, not in MCX only, कहीं पर भी।
हम्म
आप निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करते हो, आप कोई भी स्टॉक के स्क्रिप्ट में काम करते हो, आप ऑप्शंस में काम करते हो, बायर सेलर के नंबर्स को देख के कभी कोई सौदा एग्जीक्यूट नहीं, बिल्कुल नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से।
कई लोग करते हैं। स्टॉक्स में भी लोग देखते हैं कि आज बाइंग ज़्यादा है, सेलिंग ज़्यादा है।
हाँ अभी एक, एक लाख बायर खड़ा है, दो लाख सेलर खड़ा है, बेचो।
हम्म
नहीं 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 नहीं, गलत है ये। मैंने तो आज तक उन्नीस सालों में अगर इसको देखा भी है तो मैंने दूसरे पर्पज़ के लिए देखा है, ना कि ये बायर बायर का नंबर कितना है, सेलर का नंबर कितना है।
हम्म राइट।
कभी कभी मैं ओपन इंटरेस्ट वगैरह ये सब देखने के लिए इसको इस्तेमाल कर लेता हूँ।
हम्म
तो ये बेसिक यहाँ अभी आप, आप ऑप्शन चेन एनालिसिस भी कर सकते हैं आप, जैसे आप इक्विटी मार्केट में करते हैं, हालांकि मैं तो नहीं करता हूँ। और इसी तरह से जैसे आपने यहाँ पर Gold को मैंने ऐड किया, वैसे अगर आप Silver में कोई सौदा करना चाहें तो Silver को भी ऐड कर सकते हैं आप।
हम्म
Silver दिसंबर, ये मार्च चल रही है, इसको यहाँ पर प्लस का बटन दबा दीजिए, ये स्क्रीन पर आ गई Silver आपके।
हम्म तो आपने Silver का यहाँ पे मार्च में लिया है, तो ये लोगों को बताना ज़रूरी है कि Gold का हर दो महीने में एक्सपायरी है और Silver का हर तीन महीने में एक्सपायरी है।
जी जी, हर तीन महीने में एक्सपायरी है, लेकिन साल में एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट भी आता है जब दोनों एक ही दिन, एक ही मंथ में एक्सपायर होते हैं। यानी कि जैसे अभी रिसेंटली दिसंबर पाँच को Gold की भी एक्सपायरी है और Silver की भी एक्सपायरी है, और इसमें सात आठ दिन पहले डिलीवरी पीरियड पे चला जाता है, तो सात आठ दिन पहले से कामकाज बंद हो जाता है, तो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में शिफ्ट हो जाते हैं लोग।
हम्म राइट। हम्म
तो Silver आपने देख लिया, Gold को लगाते हुए देख लिया, और कुछ आप चाहेंगे कि दर्शकों को दिखाना चाहिए?
इसमें हम ऑप्शंस भी दिखा सकते हैं एक बार कि ऑप्शंस कैसे जाते हैं।
यस यस, तो वो अपन क्रूड में दिखा देते हैं
अब मान लीजिए Gold का भाव, मैं, मैं, मैं आप क्रूड में दिखा दीजिए, चलिए क्रूड में आ जाइए।
जी।
तो क्रूड अभी चल रहा है सिक्स थ्री थ्री सेवन था,
ये सिक्स थ्री थ्री सेवन का भाव चल रहा है, ये
राइट। तो इसका अगर हम बोले सिक्सटी फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन दिखाइए।
जरूर दिखा देते हैं। देखिए ये क्रूड अपन ने ऊपर लिख लिया सर्च बार में, अब यहाँ पर आपको सिक्सटी फोर हंड्रेड लिखना है प्लस सी ई लिखना है।
हम्म हम्म आगे आगे
सी लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर है, एक बार में आ जाएगा।
राइट। तो इसकी भी एक्सपायरी आ गई,
इसकी भी एक्सपायरी आ गई चौदह चौदह दिसंबर की।
तो इसकी फ्यूचर ऑप्शन की सेम एक्सपायरी है, राइट?
से नहीं, कभी कभी उसका जैसे सत्रह तारीख को रहेगा तो उसका तेरह तारीख को रहेगा, दो तीन दिन का डिफरेंस होता है ऑप्शंस और फ्यूचर्स में।
अच्छा, ऑप्शंस और फ्यूचर्स में, और ये Gold और Silver में भी सेम है?
नहीं, उसका ऑलमोस्ट सेम होता है, सेम होता है।
अच्छा, क्रूड में अलग होता है, इसका कोई रीज़न?
यस, इसका रीज़न तो मुझे भी नहीं पता एक्चुअली, लेकिन हाँ ये होता है।
अच्छा ठीक है। हम्म
रीज़न I think ये इंटरनेशनली कनेक्टेड है, क्योंकि वहाँ पर जैसे जैसे वायदे कारोबार एक्सपायर होंगे वैसे हमारे इंडिया में भी रखने पड़ते हैं।
अच्छा ठीक है, तो इसका देखते हैं कितने का है इसका कॉल ऑप्शन।
तो 6400 का सी लगा चुका हूँ मैं, इसको स्क्रीन पर ऐड कर देता हूँ तो ये आ जाएगा स्क्रीन पर।
हम्म हम्म
इसी तरह से इसका अच्छा ये बेस्ट पार्ट क्या है बॉस, ट्रस्ट मी, अगर मैं इस टाइम पे रहता, आज अपना फ्यूचर स्टार्ट करता और आज से 19 साल बाद अपने अपने आप को देखता, कहीं और होता था।
हम्म
ये चार्ट ऑप्शन के भी दे रहे हैं, ये हमें नहीं मिले कभी।
हम्म ऑप्शन के भी चार्ट देते हैं। हम्म
यानी हम लोगों ने फ्यूचर को कैलकुलेट किया, फ्यूचर को देखा और उसके बाद ऑप्शन में ट्रेड करने की कोशिश की है, स्पेशली स्टॉक मार्केट में।
हम्म
यहाँ पर तो ऑप्शन अभी आया सब, लेकिन बॉस गोल्डन एरा चल रहा है अपने ट्रेडर और इन्वेस्टर्स कम्युनिटी के लिए।
हम्म हम्म
यूज़ करो जितना यूज़ कर सकते हो, ग्रांटेड में मतलब कोई भी इन्फॉर्मेशन को, कोई भी वीडियो देखते हो, कोई भी इन्फॉर्मेशन मिलती है पिक कर लो, एक्सपर्टीज कर लो।
राइट।
तो ये उसी तरह देखिए आपको यहाँ पर 161 का भाव चल रहा है।
वन सिक्सटी वन का भाव आ गया, one sixty one point eight zero.
तो मैं आप लोगों को एक बार दिखाता हूँ कि इसमें ऑर्डर कैसे डालते हैं।
हम्म
ये अपन सपोज अपने को बाय करना है, अब बाय करना है सेल करना है, क्यों बोल रहा है?
हम्म हम्म इसके लॉट भी दिख जाएंगे लोगों को।
पहले पहले तो आप लोगों को ये देखना होगा कि बाजार में तेजी है या मंदी है।
राइट,
मेरे हिसाब से पीई बाय करना चाहिए, सी बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्रूड को टूटने की अभी जगह है।
ओके,
तो हमें पहले वो डिसाइड करना होगा कि हमको करना क्या है, क्रूड में तेजी है या मंदी है।
ठीक है, ठीक है,
मंदी है तो पीई बाय करना है। तो मैं यहाँ पर क्रूड का 6400 का ही स्ट्राइक प्राइस का पीई लगा लेता हूँ।
राइट
जैसे हमने सी लगाया था वैसे हमने पी लगा लिया।
राइट,
ये लग गया आपका पी, 225 का भाव चल रहा है और यहाँ 225 का ये भाव चल रहा है।
ठीक है,
यहाँ पर अब मैं बाय करके दिखा दिखाने की विंडो की कोशिश करता हूँ।
हम्म
ये देखिए इंट्राडे का, अच्छा यहाँ पर इंट्राडे और कैरी फॉरवर्ड दोनों सिलेक्ट करना होता है।
राइट।
तो आपने डिलीवरी लेनी है, यहाँ पर एक लॉट डालेंगे आप, कितने लॉट में काम करना है, 225 मार्केट प्राइस ऑर्डर भी डाल सकता है, लिमिट ऑर्डर भी डाल सकता है।
आपको डिलीवरी लेनी है, इंट्राडे में रखना है। अब इसके लिए आपको ये दिखा रहा है कि आपको बाईस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये लगेंगे एक लॉट के लिए।
यस यस
हम्म अगर आपको एक लॉट में काम करना है तो।
यस और 37 पॉइंट्स, ये सब चीज़ें ना हमें कॉन्ट्रैक्ट नोट देखनी पड़ती थी, चार्ज कितना लग रहा है, यानी 24 घंटे के बाद वो कॉन्ट्रैक्ट नोट आता था फिजिकली घर पे, फिर हम उसको देख के एक एक को पढ़ते थे कि भैया यहाँ लगा यहाँ लगा, या करने के पहले ही पता आपको।
जी, कि चार्ज कितना लग रहा है। हम्म हाँ, पहले पता है कि कितने पैसे मांग रहा है।
और क्या चाहिए।
हम्म
अभी अगर सक्सेसफुल नहीं बन पाए तो फिर पता नहीं कौन सी दुनिया में सक्सेसफुल बनोगे, क्योंकि मुझे ये सब तो एकदम यूनिक लगता है आज के ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स कम्युनिटी के लिए। तो यहाँ पर ये जो प्लेस बाय ऑर्डर लिखा हुआ है, इसको आप क्लिक करते हैं तो बाय हो जाएगा वो कॉन्ट्रैक्ट।
right.
तो इसी तरह से आप लोग जो भी कमोडिटीज़ में ट्रेड करना चाहते हैं, ट्रैक करना चाहते हैं, यहाँ पर आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और उसको मॉनिटर कर सकते हैं।
सो सर आई थिंक आज की वीडियो के लिए इतना काफ़ी है बिगनर्स के लिए। आई थिंक इसके ऊपर जो इंटरमीडिएट लेवल पर सीखना चाहते हैं उनको नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि बिगनर्स के लिए आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल गई है, बट अगर आपको और आगे सीखना है तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
जी
इसी चैनल पर अभी commodity market की आने वाले वीडियोस में और ज़्यादा डिटेल्स में आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। सो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर करके आप अपने पूरे कम्युनिटी में बता सकते हैं कि फ्री में इंटरनेट पर इतनी अच्छी नॉलेज सीखने को मिल रही है, तो ज़रूर आप सीखिए।
जी।
एक बार में नहीं समझ आता इन वीडियोस को आप कई बार देख सकते हैं, फ्री में अवेलेबल आपके लिए, और अपना प्यार देके लाइक जरूर कीजिएगा।
दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी भी बात रखना चाहूँगा। हम लोग सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हैं। कंपनी में सुबह नौ बजे से साढ़े ग्यारह और ग्यारह पचपन तक कंटिन्यूस बेसिस में हर कोई मेहनत करता रहता है, रिसर्च करता रहता है। रिसर्च के बेसिस पे आप लोगों को ऑप्शंस के ट्रेड, Gold, Silver, यानी जितनी भी कमोडिटीज हमने डिस्कस की सबके ट्रेड्स दिए जाते हैं with proper stop loss, with proper target. Safe traders को भी हम लोग उनकी कैपिटल के हिसाब से उनको एग्जिट दिलवाते हैं, प्रॉफिट बुक कराते हैं, स्टॉप लॉस ट्रेल करवाते हैं, सब करवाते हैं। और इसी के साथ साथ निफ्टी बैंक निफ्टी के भी फ्यूचर्स के कॉल और ऑप्शंस के कॉल भी दिए जाते हैं with proper stop loss and target. नीचे दिए हुए नंबर्स पे संपर्क करें और आगे की जानकारी हासिल करें।
सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा। हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर सर आपको सर की एडवाइजरी चाहिए तो आप नंबर पे कॉल कर सकते हैं। इनफैक्ट डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में जो लिंक है उस पर भी विजिट करके सर की कंपनी की वेबसाइट भी आप विजिट कर सकते हैं। So see you in the next video, till that time you go self made and जय हिंद।